हेलो फ्रेंड्स वेलकाम टू माई चानेल जीनियस कॉम्टे सेंटर ऑनलाइन प्लास सो लास्ट फीटियो में हम लोग वाट डॉक्मेंट लेके एक एक करके सब कुछ डिसकस किये थे आज के वीडियो में हम लोग एक एक करके डिसकस करेंगे बहुत सारे वीवर्स बोल लहे थे कि अगर आप हिंदी में बोलते तो बहुत अच्छा होता हम थोड़ा समझ पाते तो इसलिए आज का जो वीडियो होगा Excel का पार्ट जो होगा वो हिंदी में ही नॉर्मली होता रहेगा तो हिंदी में क्यों होगा इसलिए आप सब जान पैचान कर पाएंगे या आप हिंदी में ही सब समझ पाएंगे या फिर और भी अगर पॉब्लियम होगा तो बोलिएगा हम उसको चेंज कर देंगे कोई पॉब्लिम नहीं है तो आप प्लीज वीडियो पूरा देखिएगा अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज लाइक करना जरूर सब्सक्राइब करना और हम लोग के संग रहना ठीक है पर एक बाद बोद्धू हिंदी पे थोड़ा वीखू पर काम चानाने के लिए ठीकी है और अच्छा लगने से आप कोमेंट करिएगा जरूर जो हम लोग ये जो प्रायास है कैसा लगा है मैं कोशिस करूँगा आपको बेटर दिखाने के लिए जितना हो सके कैलकुलेशन दिखाऊंगा आप लोगों को जैसे आपके पूरा ग्रीप में हो आज का जो पोशन है थियोरी पोशन जो इंट्रोड़क्शन है इसमें एक्सेल में और हम लोग एक इंट्रोड लेंगे इंट्रोड के बाद दें आज का जो वीडियो है वोगों स्टार्ट करेंगे ठीक है दोस्तों तो हम लोग उते संग रहीएगा ओके आज हम लोग माइक्सेल तूथाउजन सेवन लेके डिद्कस करेंगे तो आज का जो पाठ है नॉर्मली थियोरी पोशन होगा जीशका एक्सेल का इंट्रोडेक्शन हम लोग इस चाप्टर में डिसक्रस करेंगे तो थियोरी पोशन है हम लोग एक स्लाइट किया है इसको औपर बेस्ट करके हम लोग आज का पेज़न जो है चालू करेंगे तो Microsoft Excel, Genius Computer Center, ठीक है, तो Excel चीज़ क्या है, Excel जो है, Excel मेरा एक Spirit Sheet है, Electronic, Spirit Sheet मतलब क्या है, जिसमें हम लोग काम करते हैं, इसको हम लोग Spirit Sheet के जगा, वाकशिट भी बोल सकते हैं, जिसमें हम लोग क्या, Computer में हम लोग Run करते है, Microsoft Office, वो Office का एक बहुत इंपोर्टेन्ट, इसमें क्या हम लोग कर सकते हैं, यह Normally हम लोगों का Column और Roll लेके, यह एक Excel क्रियेट हुआ है, यह Cell के ऊपर ही हम लोग बहुत सारे Calculation कर सकते हैं, जितना सारा Mathematical Calculation हो, या Logical Operation हो, हम लोग बहुत जल्दी, Quickly इसको Calculation करके, हम यहाँ पर ला सकते हैं, तो Excel मेरा बहुत ही Important Part है, आज के जमाने में Excel में बहुत सारे चीज़, Calculation होता है, बहुत सारे चीज़ यहां में, हम लोग Excel पर कर सकते हैं, ठीके, दोस्तों, निक्स आ रहा है क्या, Excel हम लोग कैसे स्टार्ट करेंगे, तो Excel स्टार्ट करने के लिए हम पुच्छा, पहले Start Button में जाना होता है, उसके बाद All Program में जाना होता है, Microsoft Office में जाना होता है, Office का यह एक Important Part है, तो Office में जाने के बाद Microsoft Excel 2007, तो यहां पर यह जो स्टेप है, यह स्टेप अगर हम फॉलो करेंगे, जो मेरा स्क्रीन आएगा, वो क्या होगा, ठीक ऐसे, यह मेरा हो गया, Excel स्टार्ट, तो Excel का स्क्रीन मेरा ऐसे आएगा, तो अब हम थोड़ा डिस्कस कर देते है, कौन चीज क्या होता है, इसको हम लोग पूरा क्या बोलते है, Book One बोलते है, तो सबसे पहले हम देख लेते है, क्या है, तो यह जो उपर Book One Microsoft Excel है, इसको हम लोग बोलते है, Title One, तो Title One मतलब क्या है, जब भी हम document create करने के बाद, जब कोई नाम से हम इसको save करेंगे, तो save करने से देखेंगे, जगा मेरा यहाँ पर कोई दूसरा नाम जो देके save करेंगे, हो आजाए, मतलब जो title आप देगे है, यहाँ पर आजाए, उसके बाद यहाँ पर है, minimize button, title बार के right side पर होता है, उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे, restore down पर, तो यह फिर maximize हो जाता है, और यह close button है, तो यह जो है, एक important part है, title बार, उसके बाद आ रहा है, यह जो goal, top side, left side पर, और corner पर, 2007 पर, यह जो यह portion है, इसको हम लोग बोलते है, office button, तो यह office button बहुत ही, महत्पून एक button है, इसमें हम लोग क्या क्या क बनाना चाहे, तो बना सकते है, save किया हुआ, फाइल को हम अगर open करना चाह सकते है, तो open कर सकते है, और भी बहुत है, print, print, बगड़ा, बगड़ा, पेस्ते का वे सब हम लोग, यह office button जो है, इसके साहरे, या इसके मदद से हम लोग काम कर सेके, ठीक है, दोस्तों, तो यह Microsoft Office बटन समझ में आया, next आरा है क्या, the quick access tool bar, तो quick access tool bar क्या, ठीक, जो office button है, office button के ठीक, right side पे, title bar के left portion में, जो bar है, इसको हम लोग बोलते है, quick access tool bar, और तब अगर हम चाहे, तो save करने के लिए normally क्या, हमको office button में जाना परता है, then save में क्लिक करना परता है, then save button में जाके, हमको click क जल्दी access करना चाहे, तो यह जो बक्सा है, मतलब कोई access, जल्दी access करने के लिए यह जो बक्सा है, बोक्से से, इसको save button कोलते है, यहाँ पर हमको सिर्फ click करके, जो नाम चाहिए, लिग क्या होगा, अगर enter मारते है, तो और नाम यहाँ पर save हो जाए, ठीक है, उसके बाद अगर कोई गलती होगा, तो इस button को press करने से, मतलब जो गलती किया था हो ठीक हो जाएगा, और यह है, redo, मतलब अगर तुम फिर से backward आगर जाना चाहिए, यह forward backward है, तो redo भी हम लोग कर सकते है, मतलब जो चीज चाहे, यहाँ पर point जो है, यहाँ पर click करके, अगर आप और भी कुछ चीज, quick access के लिए insert कर सकते है, तो यहाँ पर click mark आप ले सकते है, ठीक है दोस्तों, तो quick access toolbar समझ में आया है, उसके बाद इस title बाद तो हम लोग discuss कर चुकी है, इसको हम लोग पूरा क्या book बोलते है, तो जब भी title या नाम देने से परते हैं, तो इसको हम लोग title बोलत या फिर हम लोग इसको मेनू बार भी बोलते हैं, ठीक है दोस्तों, तो मेनू के अंडर पे जो है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बहुत सर बटन्स बोलते हैं, या फिर tabs के अंदर हम लोग इसको tool बार भी बोलते हैं, या फिर इसको हम लोग sub menu बार भी बोल सकते हैं, तो तूर यह एक एक ग्रूप के अंदर यहां से क्लिफोट तक AI lignment टूप यहां से नंबर ग्रूप यहाँ से यहां तो यह एक एक ग्रूप के अंदर on इसको हम लग बटन भी बोल सकते है या साप मेनु बार भी पोल सकते है तो इसके अंदर इतने चीज़ है अगर और भी हम लोग और मतलब टूल्स लाना चाहे तो यह जो पॉइंट है इसको हम लोग बोलते है डायलोग बॉक्स लाचर यहां से क्लिक करके आप और भी ऑप्श मेरा यहां पे जो है जूषी वान, शीट्ट्टी, शीट्ट्री इसको हम लोग बोलते है एक हट शीट, ये शीट के उपर हम लोग काम करेंगे, प्लाब क्यालकुलरशन जो है आपके रामदा ओके दोस्तों याद रखना है फिर देखिए यह जो है A, B, C, D इसको हम लोग एक कलम बोलता है जो भार्टीकली फॉर्मत में रहता है और यह जो वान टू ठी यह जो होराईजन्टल होता है इसको हम लोग रोग होता है तो यह एक कलम रोल लेके यह जो बोक्स बोक्स हुआ इसको एक एक सेल मोर्ट पर ही हम लोग बहुत सब्सक्राइब करसे हैं, यहां पर देखे, यह से एच करे, अब और भी जा सकते है, यहां से ए ए बी सी जेड होने के बाद ए ए भी एसी ऐसे करके बहुत सार आएगा लास्ट जो कलम होगा एक सेवटी तो उसका कलम का जो नंबर है 16384 मतब इतने सारे कलम तो रो कितने है ए वांट फू स्वी करके 10,48,570 मतब 10,48,56 तो इतने सारे मेरे रो है तो कलम और रो लेके ही मेरा एक एक सेल प्लिएट हुआ है और समझ में आ रहे है एक ही सीट पे 10,48,570 रो और 16,384 कलम तो यह एक ही सीट पे फिर दो सीट टू पे कलिक करेंगे फिर यह ही है तो यहाँ पे और भी आएगा मतलब फूल मिला के आप सोचिए अगर एक एक सेल पूपें करेंगे तो हीूज अवांट आफ क्यालकुलेशन यहाँ पे करके आप यहाँ पे स्टोर करते रख सेलेंगे ठीक है दोस्तों तो यहाँ पे इस सब एक्स्प्लेंट कर दिया है जो सब्सक्राइब को पूता रहता है 16 जा 344 कलम है लास्ट कलम एक रही और जो है रो नंबर दस लाग अट चोली सज़े पास्ट छी अतना है ओके दोस्तों अब आ रहा है फॉर्मुला बार किसको बोलते है यह जो एफेक्स जैसे होता है यहां विसको हम लोग यह जो बार होत चीज है जिसको पर बेस करनका हम लोग फॉर्मुला देखे यहां पहे सब चीज सिकाएंगे नेख्स्ट नारा है स्टेत्स वाइख तो स्टेतास वाग क्या होता है एक दम नीचे जो बार रहत है टास्वर के ऊपर जो रहता है इसको स्टेतerson ब्र क्यों нужlichkeit कितना है स्टेक् रहता है इसको हम लोग status वर होते हैं देखिए यहां पर कुछ नहीं लिखा है बोलकर यहां पर कुछ नहीं आया है तो यहां पर जब कुछ उसको को दीखा देगा सब यहां पर नंबच पर मेरा अभी अंचीश्ञ है थीखेος मतलब यहां पर रखेंगा यहां पर रखेंगा यहां जरूब बॉक्स पे आपको ये बाला सोब कर देंगे तो समझ में आया खीक है दोस्तों